Hello and welcome everyone. आज हम लोग पढ़ने वाले हैं the adventure of toto. कहानी शुरू होती है नरेटर से। नरेटर के जो ग्रैंडफादर थे उनको एनिमल्स बहुत ज़्यादा पसंद थे। उनके पास बहुत सारे अलग-अलग तरीके के एनिमल्स रहते थे, जैसे कि टॉर्टोइस, स्क्विरल, रैबिट, गोट्स और ना जाने कितने सारे अलग-अलग एनिमल्स। लेकिन ग्रैंडफादर के पास अगर कमी थी तो वो एक एनिमल की कमी थी, वो था मंकी। एक तरीके से ग्रैंडफादर का खुद का प्राइवेट जू था। अब ग्रैंडफादर को एक दिन मंकी दिखता है और ये जो मंकी होता है ये होता है एक तांगा ड्राइवर के पास। तांगा ड्राइवर से जब ग्रैंडफादर बातचीत करते हैं तो वो तांगा ड्राइवर मंकी को 5 रुपीस के अंदर ग्रैंडफादर को सेल कर देता है। अब ग्रैंडफादर बहुत खुश थे कि अब उनका जो प्राइवेट जू था, मतलब इतने सारे जो एनिमल्स थे, अब उनके बीच एक जो एनिमल मिसिंग था मंकी, वो भी आ चुका है। अब वो इतने खुश थे कि पूछो मत उनकी खुशी का ठिकाना। टोटो जो था वो एक अट्रैक्टिव मंकी था, मतलब ये जो मंकी था इसका नाम ग्रैंडफादर ने रखा था टोटो, और ये काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव था। इसकी जो आंखें थी वो चमकती थी, दांत ऐसे समझ लो पर्ल जो होते हैं ना हमारे मोती होते हैं उनकी तरह सफ़ेद थे। और ये जो टोटो था इसको बड़ा मज़ा आया करता था एंग्लो इंडियन लेडीज़ को परेशान करने में, डराने में। अब ये एंग्लो इंडियंस कौन होते हैं? जो हाफ इंडियंस होते हैं ना, उन्हें हम लोग एंग्लो इंडियंस बोलते हैं। उसकी जो टेल थी उसका काफ़ी अच्छा लुक आता था, और जो टोटो की टेल थी वो उसके थर्ड हैंड की तरह काम करती थी, मतलब टोटो के 3 हाथ थे एक तरीके से, क्योंकि उसकी टेल भी हाथ की तरह ही काम करती थी। ग्रैंडफादर जो थे उनका एनिमल्स के अंदर, जो ग्रैंड मदर थी उनका एनिमल्स के अंदर कोई भी इंटरेस्ट नहीं था। ग्रैंडफादर का तो बहुत ज़्यादा था। इसी वजह से ग्रैंड मदर को एनिमल्स पसंद नहीं थे, तो वो ग्रैंडफादर को हमेशा डांटा करती थी, बोलती थी अरे भाई तुम इतने सारे एनिमल्स क्यों लेकर रखे हैं तुमने, घर का क्या हाल बना दिया है तुमने। तो वो कभी भी कोई भी नया एनिमल, कोई भी नई बर्ड आती थी उसे वेलकम नहीं करती थी। तो इस चीज़ को डिसाइड करा ग्रैंडफादर ने कि हम लोग किसके साथ डिसाइड करा, विद नरेटर, यानी कि जो रस्किन बॉन्ड थे उनके साथ डिसाइड करा कि भाई हम लोग इसको टोटो को छुपा कर रखेंगे ग्रैंड मदर से, अगर उनको पता चल गया ग्रैंड मदर को तो फिर से डांट पड़ेगी, हम टोटो के बारे में तब बताएंगे ग्रैंड मदर को जब उनका मूड अच्छा होगा। टोटो जो था उसे एक छोटी सी क्लोजेट के अंदर रखा गया। क्लोजेट क्या होती है? जो जिसके अंदर हम लोग अपने क्लोथ्स वगैरह रखते हैं, कपड़े रखते हैं वो। लेकिन किसकी क्लोजेट में? नरेटर की क्लोजेट में। अब टोटो था शैतान, उसने क्या करा, उस क्लोजेट से बाहर निकला और पूरी की पूरी जो भी दीवारें थी, जो भी आसपास की चीज़ें थी, उन सब को बहुत बुरी तरीके से डिस्ट्रॉय कर दिया, बहुत बुरी हालत कर दी बेचारे रस्किन बॉन्ड के रूम की।
उसने क्या करा, जो एक वॉलपेपर लगा होता है ना दीवारों के ऊपर, उनको भी फाड़ दिया। तो इतनी बुरी हालत हो गई थी रस्किन बॉन्ड की रूम की कि पूछो मत। टोटो जो था अब उसको फाइनली डिसाइड करा गया कि उसको ट्रांसफ़र करेंगे एक बड़े से केज के अंदर जो कि सर्वेंट क्वार्टर के अंदर था। अब जो ग्रैंडफादर थे और जो अदर एनिमल्स थे वो भी वहाँ पर रहा करते थे। जो ग्रैंडफादर के अदर एनिमल्स थे वो भी वहीं रहा करते थे उस बड़े से केज में जो सर्वेंट क्वार्टर वाला था वहाँ पर। टोटो जो था वो और एनिमल्स के लिए अब मुसीबत क्रिएट करने लगा। जैसे ही वो उस केज के अंदर पहुंचा उसने और एनिमल्स को परेशान करना शुरू कर दिया। उसने शीप्स को तो बेचारियों को रहने ही नहीं दिया शांति से, बहुत तंग करता था। और जो उसकी शैतानियां थी, जो उसकी एक्टिविटीज थी, शैतानी एक्टिविटीज़, वो दिन पर दिन बढ़ती जा रही थी। मतलब उसकी शैतानियां कम नहीं हो रही थी। एक दिन की बात है, ग्रैंडफादर को सारंगपुर जाना था जिससे कि वो अपनी पेंशन को कलेक्ट कर सकें। तो वो अपने साथ टोटो को ले जाते हैं। एक बड़ा सा big black canvas kit bag होता है उसके अंदर, बड़ा सा बैग होता है उसके अंदर वो ले जाते हैं टोटो को। उस बैग के अंदर कोई भी खोल, खुला रखने की जगह नहीं थी, तो इस वजह से जो ग्रैंडफादर थे, there was no opening in the bag to allow his hand और फेस टू कम आउट। तो इस वजह से ग्रैंडफादर ने इस तरीके का बैग लिया था जिससे कि टोटो बाहर ना निकल सके, ना ही हाथ निकालने की जगह थी, ना ही मुंह निकालने की जगह थी। लेकिन जो टोटो था वो अब बैग के अंदर ही उछल रहा था। टोटो तो बहुत शैतान था, उसने ज़ोर ज़ोर से बैग को बैग को इधर उधर हिलाना शुरू कर दिया। सब लोग उसकी तरफ देख रहे थे। देहरादून रेलवे स्टेशन के ऊपर ये सारी चीज़ें हो रही थी। जो देहरादून रेलवे स्टेशन का प्लेटफॉर्म था वहाँ पर ये सारी चीज़ें हो रही थी। जैसे ही ये लोग सारंगपुर पहुँचते हैं, टोटो को एक टिकट कलेक्टर पकड़ लेता है। टिकट वो टिकट कलेक्टर वो लोग होते हैं जो टिकट्स चेक करते हैं। वो बोलते हैं अरे भाई ये क्या है, ये क्या लेकर आए हो तुम अपने साथ अंकल जी। तो टिकट कलेक्टर को ग्रैंडफादर बोलते हैं कि अरे ये तो मेरा वो है, बंदर है। तो टिकट कलेक्टर बोलता है नहीं नहीं ये कोई बंदर बंदर नहीं है, ये तो मुझे लग रहा है कि डॉग है शायद। तो इस चीज़ को लेकर बहसबाजी होने लगती है और फाइनली जो टिकट कलेक्टर होता है वो ग्रैंडफादर को फोर्स करता है कि तुम्हें टोटो के जो टिकट है उसका भी तुम्हें प्राइस पे करना पड़ेगा। टोटो जो था वो फाइनली एक्सेप्ट कर लिया जाता है by grandmother after some time. Toto को अब एक ऐसी जगह रखा जाता है जहां पर ज़्यादा वो शैतानियां ना कर सके। लेकिन जो टोटो था वो यहाँ पर भी नहीं रुकता। टोटो को रखा गया था डोंकीज़ के साथ में, जो हमारे गधे होते हैं ना उनके साथ में। लेकिन टोटो बेचारे डोंकीज़ को बार बार तंग करता रहता था और उनका दोस्त नहीं बना।
टोटो जो था उसे गर्म पानी के अंदर नहाने में बड़ा मज़ा आता था। अब ऐसा क्यों था? क्योंकि वो रस्किन बॉन्ड को ऐसा करते हुए दिखता था, जो हमारे नरेटर है उन्हें करते हुए दिखता था। वो देखता था कि ये नहा रहे हैं मज़े से ऐसे गर्म पानी के अंदर, तो टोटो को भी लगता था कि भाई मैं भी ऐसा ही करूँगा। तो एक दिन की बात है कि टोटो आराम से गर्म पानी के अंदर लेटा हुआ था। उसे लगा अरे वाह मज़ेदार गरम गरम पानी, पानी गर्म होता गया गर्म होता गया। अब जैसे टोटो बाहर आए पानी से उसे ठंड लगे, तो बोला अरे पानी गर्म है, पानी के अंदर ही रहता हूँ थोड़ी देर और। पानी के नीचे लग रखी थी आग, तो पानी गर्म हो रहा था, कंटिन्यूसली गर्म हो रहा था जो किचन की कैटल थी उसके अंदर। अब टोटो मजे से उसे लग रहा था कि मैं नहाने वाला हूँ। अब ये सोचो कि अगर पानी और थोड़ी देर गर्म हो जाता तो टोटो का बन जाता टोटो फ्राई। अब बेचारे टोटो को बचा लिया था ग्रैंड मदर ने फटाफट जैसे तैसे करके, और टोटो की अब जान बच चुकी थी, नहीं तो अभी तक टोटो का टोटो फ्राई बन गया होता। टोटो अभी भी अपनी हरकतों से बाज नहीं आता, अभी भी जितने भी पेपर्स होते हैं या क्लोथ्स होते हैं उन्हें तोड़ देता है, जो प्लेट्स होती हैं उन्हें भी तोड़ देता है, यूटेंसिल्स को भी तोड़ देता है। घर के सारे लोग टोटो की इन हरकतों से तंग आ जाते हैं। फाइनली वो लोग डिसाइड करते हैं कि हम टोटो को नहीं रख सकते। तो ग्रैंडफादर ने भी बोला कि यार इस बंदर को रखने की तो मतलब मेरी भी हिम्मत नहीं हो रही, मेरे को एनिमल्स इतने ज़्यादा पसंद है लेकिन फिर भी ये इतना शैतान है कि इसको नहीं रख सकते। तो फाइनली सब लोगों ने मिलके एक बहुत ही मुश्किल डिसीजन लिया, एक बहुत ही हार्ड डिसीजन लिया कि हम लोग अब टोटो से निजात पाएंगे, मतलब टोटो को वापस तांगा ड्राइवर को दे देंगे। और तो टोटो को वापस बेच दिया गया of on for only three rupees, तीन रुपये के लिए ही वापस बेच दिया गया। तांगा ड्राइवर ने टोटो के सिर्फ तीन रुपये दिए अब ग्रैंडफादर को। अच्छा, ग्रैंडफादर ने खरीदा कितने में था टोटो को? फटाफट आप देख के बताओ। ग्रैंडफादर ने टोटो को खरीदा था फॉर फाइव रुपीज़ और सेल कितने में करा? फॉर थ्री रुपीज़। दो रुपये का घाटा हो गया बेचारे ग्रैंडफादर को। तो आपको इस इंसिडेंट जो हुआ था रेलवे स्टेशन के ऊपर उसके बारे में डिस्कस करना है, क्या हुआ था, टोटो ने क्या करा था। यही आपका होमवर्क है, कमेंट सेक्शन के अंदर इसे आंसर करना है। अगर आपको इस चैप्टर के सैम्पल पेपर चाहिए या नोट्स चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। सब्सक्राइब के साथ में जो ज्वाइन का बटन है उस पर क्लिक करके मेंबर बनोगे तो सैम्पल पेपर और नोट्स आपको मिल जाएंगे। वीडियो को लाइक करो और इस होमवर्क को कंप्लीट जरूर करो। See you in the next video, bye bye till then. Manu से ज्ञान लेते रहो। Thank you so much for watching.